तो दोस्तों आज हम लोग डालेंगे menyoo trainer लेटेस्ट वर्जन वाला 2024 वाला अपने gta 5 में। अगर दोस्तों तुम लोगों के कोई भी menyoo trainer के इश्यूज आते हैं तो वो ये वाली वीडियो पूरी देखने से, कंप्लीट एंड तक देखने से मोस्ट प्रोबेबली सारे के सारे सॉल्व हो जाएंगे। तो दोस्तों बगैर टाइम वेस्ट किए तुम लोगों ने क्या करना है, तुम लोगों ने मेरी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले फर्स्ट लिंक को क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों तुम लोग फर्स्ट लिंक को क्लिक करोगे तुम्हारे सामने ये menyoo एसपी की सारी की सारी फाइल्स खुल जाएंगी, जितने भी menyoo वर्जन आए हैं। यहां पर दोस्तों देख सकते हो लेटेस्ट वर्जन जो है वो है 1.8.1। तो सबसे पहले तो दोस्तों तुम लोगों ने 1.8.1 वर्जन ही डाल के चेक करना है अपने gta 5 में कि menyoo trainer चल रहा है या नहीं चल रहा। अगर दोस्तों तुम लोगों का 1.8.1 वर्जन नहीं चलता gta 5 में तो फिर तुम दूसरे वर्जन ट्राई करना। यहां से तुम लोग नीचे आओगे, थोड़ा सा नीचे आओगे तो तुम्हें नजर आएगा 1.8.0 वर्जन। फिर ये वाले वर्जन को यहां से एसेट्स में आकर डाउनलोड करके चेक कर लेना, menyoo S P dot zip पर क्लिक करके डाउनलोड करके, और मेरे आगे जो मैं स्टेप्स बताऊंगा वो फॉलो करके चेक कर लेना कि 1.8.0 चल रहा है या नहीं। अगर 1.8.0 भी नहीं चल रहा तो तुम लोग यहां पर नीचे आओगे, 1.7.7 को ट्राई करोगे। अगर ये भी नहीं चलता तो और नीचे आओगे, 1.7.6 को ट्राई करोगे। 1.7.6 भी नहीं चलता तो 1.7.5, 1.7.4, 1.7.3 और यहां पर बिल्कुल नीचे आ जाओगे तो और भी पेज पर बहुत सारे वर्जन हैं। नेक्स्ट पेज पर तुम लोग चले जाओगे, सारे के सारे वर्जन तुम लोगों ने बारी बारी डाल के ट्राई करने हैं। थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी अगर menyoo trainer चलाना है, क्योंकि बेसिकली होता ही है इस वजह से क्योंकि तुम लोगों के पास लेटेस्ट gta 5 नहीं होता, पुराने वाले 350 वाला वर्जन बहुत ही पुराना 2015 वाला तुम लोग यूज कर रहे होते हो, इस वजह से जाहिर सी बात है लेटेस्ट menyoo trainer उस पर नहीं चल रहे होते। तो यहां पर बिल्कुल शुरुआत वाला जो menyoo trainer है menyoo pc वर्जन 1.0.0, इस तक सारे बारी बारी डाल के ट्राई कर लेना, तुम्हारा कोई ना कोई menyoo लाजमी चलेगा ही। अगर तुम लोग ये मेहनत नहीं करना चाहते तो gta 5 को अपग्रेड कर लो। मेरी तरफ से रिकमेंडेड है कि तुम लोग 3028 वर्जन कर लो। मैं आज तुम लोगों को menyoo trainer चलाकर भी दिखाऊंगा 3028 वर्जन पर, उस पर बहुत अच्छे से चल जाता है, कोई भी इशू नहीं आता, सारे के सारे मॉड्स 3028 वाले वर्जन पर चलते हैं और लेटेस्ट वर्जन है तो तुम्हारा कोई भी मसला नहीं आएगा मॉडिंग वगैरह में भी। अगर दोस्तों तुम लोगों ने 3028 वर्जन पर अपग्रेड करना है, तुम्हारा कोई पुराना वर्जन है 3028 मैं रेकमेंड करता हूं। तुम लोगों ने क्या करना है, तुम लोगों को मेरा ये नीचे इंस्टाग्राम नजर आ रहा होगा, तुम लोगों ने मेरे इंस्टाग्राम पर जाना है और मेरे प्रोफाइल के डिस्क्रिप्शन में सेकंड लिंक को क्लिक करना है, मेरी वेबसाइट खुल जाएगी, उस पर कंप्लीट डिटेल में वीडियो देख लेना, वीडियो पहले ही आ जाएगी तुम्हारे सामने, वो वीडियो देखकर तुम लोग अपने पुराने gta 5 को अपग्रेड कर पाओगे 3028 लेटेस्ट वाले वर्जन में और फिर हर तरह की मॉडिंग कर पाओगे gta 5 में। अभी फिलहाल दोस्तों मैं यहां से वापस आ जाता हूं और फर्स्ट पेज पर दोबारा से चला जाता हूं और यहां पर तुम लोग मेरे लिंक को, फर्स्ट लिंक को क्लिक करके जब आओगे तो तुम्हारे सामने नजर आएगा 1.8.1 वाला वर्जन। तुम लोगों ने इसके यहां पर नीचे आना है, एसेट्स होंगे, एसेट्स में तुम लोग जाओगे, ये हो सकता है ऐसे बंद हो, इस पर एक बार क्लिक करना और ये जो menyoo S P dot zip वाली फाइल तुम लोगों को नजर आ रही है ब्लू कलर की, इस पर तुम लोग एक बार क्लिक करोगे और ये तुम्हारे कंप्यूटर में डाउनलोड हो जाएगी, इसको तुम लोगों ने डाउनलोड कर लेना है। फिर से बोल रहा हूं दोस्तों, अगर ये ना चले तो पुराने वर्जन बारी बारी ट्राई कर लेना, कोई ना कोई वर्जन लाजमी चलेगा gta 5 में menyoo trainer का।
menyoo trainer डालने के बाद दोस्तों तुम लोगों ने मेरी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में सेकंड लिंक को क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों तुम लोग सेकंड लिंक को क्लिक करोगे तुम्हारे सामने script hook v की वेबसाइट खुल जाएगी। ये बहुत ज्यादा जरूरी है मॉडिंग वगैरह के लिए, तो तुम लोगों ने ये लाजमी डाल लेना है। तुम लोगों ने क्या करना है, यहाँ पर नीचे आना है और ये जो लेटेस्ट वर्जन तुम लोगों को नजर आ रहा हो, जो भी script hook v का लेटेस्ट वर्जन हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, इसमें कोई भी वर्जन डिपेंड नहीं करता, जो भी लेटेस्ट हो उसको तुम लोगों ने ये जो डाउनलोड का बटन नजर आ रहा है इस पर तुम लोगों ने सिंपली क्लिक करना है और इसको तुम लोगों ने डाउनलोड कर लेना है। अगर दोस्तों script hook v की ऑफिशियल वेबसाइट नहीं चलती या फिर यहां पर डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद डाउनलोड नहीं होता तो तुम लोगों ने क्या करना है, तुम लोगों ने मेरी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में थर्ड लिंक को क्लिक करना है और तुम लोगों के सामने मेरी GOOGLE DRIVE पर script hook v का लेटेस्ट वर्जन 3095 खुल जाएगा। मैं हमेशा अपनी GOOGLE DRIVE पर लेटेस्ट वर्जन script hook v का डाल देता हूं जैसे ही आता है, क्योंकि मुझे पता है script hook v की वेबसाइट मसला करने लग जाती है। इस वजह से अगर तुम लोगों को कोई भी मसला आता है इसकी वेबसाइट पर तो थर्ड लिंक को क्लिक करके मेरी GOOGLE DRIVE पर आना, ये जो डाउनलोड का बटन है इस डाउनलोड के बटन पर तुम लोग क्लिक करना और इसको तुम लोग डाउनलोड कर लेना। script hook v download करने के बाद दोस्तों तुम लोगों ने मेरी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में फोर्थ लिंक को, चौथे लिंक को क्लिक करना है। जैसे ही चौथे लिंक को क्लिक करोगे यहां पर तुम्हारे सामने खुल जाएगा script hook v dot net version 3.6.0। ये बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन वाला है। और तुम लोगों ने क्या करना है, यहां पर तुम लोगों ने बिल्कुल नीचे आ जाना है और यहां पर जो नजर आएगा script hook v dot net dot zip, इस पर तुम लोगों ने एक बार क्लिक करना है और यह भी तुम्हारा डाउनलोड हो जाएगा। Script hook v dot net download करने के बाद तुम लोगों ने लास्ट फाइल मेरे पांचवें लिंक को क्लिक करना है डिस्क्रिप्शन में, नीचे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में फिफ्थ लिंक को जैसे ही क्लिक करोगे तुम्हारे सामने ये खुल जाएगा native UI 1.9.1 release. Basically ये मैं इस वजह से डलवा रहा हूं क्योंकि यही सारे मेन्यूज वगैरह को चलाता है। इसी वजह से हम लोगों ने नेटिव लाजमी डालना है क्योंकि हमारा simple trainer, menyoo trainer, add on pads trainer, map builder, map editor सारे के सारे नेटिव यूआई से ही सही तरह से चलेंगे, वरना मसला करते हैं। तुम लोगों ने क्या करना है, इसके इस लेटेस्ट वर्जन को 1.9.1 वर्जन को डाउनलोड कर लेना है। ये जो यहाँ पर तुम लोगों को फाइल नजर आ रही है, जिप फाइल जो नजर आ रही है रिलीज डॉट जिप की, इस पर तुम लोग एक बार क्लिक करोगे और इसको भी तुम लोग डाउनलोड कर लोगे। अब यहां पर दोस्तों तुम लोग देख सकते हो मैंने अपना ये फोल्डर खोल लिया है जिसमें मैंने menyoo एसपी डाला हुआ है, रिलीज यानी नेटिव यूआई डाला हुआ है, script hook v लेटेस्ट वाला डाला हुआ है, script hook v dot net डाला हुआ है। और दूसरी तरफ दोस्तों मैं अपने gta 5 की main game directory, main game folder खोल लूंगा। वो कैसे खोलना है गौर से देख लो। तुम लोग अगर स्टीम एपिक रॉकस्टार पर हो तो इस पर आओगे और यहां पर gta 5 तुम लोगों को नजर आएगा। इस पर तुम लोग राइट क्लिक करोगे, मैनेज में जाओगे, ब्राउज लोकल फाइल्स करोगे, ओपन फाइल लोकेशन या लोकल फाइल्स या ब्राउज लोकल फाइल्स ऐसे करके कुछ होगा। तुम लोग क्या करोगे, इस पर क्लिक करोगे तो तुम्हारे स्टीम एपिक रॉकस्टार वाले की मेन गेम डायरेक्टरी यहां पर खुल जाएगी। देख सकते हो मेन गेम डायरेक्टरी खुल गई है, लेकिन मैं स्टीम एपिक रॉकस्टार वाले पर अभी नहीं करूंगा। मैं 3028 जो मैं रेकमेंड करता हूं मॉडिंग के लिए, मैं उस पर तुम लोगों को करके दिखाता हूं। वैसे तो इस पर भी हो जाएगा, हर किसी पर चल जाता है menyoo trainer, कोई मसला नहीं आता। अब अगर दोस्तों तुम्हारा स्टीम एपिक या रॉकस्टार से gta 5 नहीं है या तुम्हारा gta 5 का आइकन डेस्कटॉप पर ही ऐसे नजर आ रहा है जैसे मेरा यहां पर नजर आ रहा है, जब मैं इस पर लेकर आता हूं तो ये दिखा रहा है 3028 वर्जन है। मैं क्या करूंगा, मैं इस पर राइट क्लिक करूंगा और यहां पर मुझे ऑप्शन नजर आएगा, तुम भी आइकन पर राइट क्लिक करना और तुम्हारे सामने भी ऑप्शन नजर आ जाएगा ओपन फाइल लोकेशन का। अगर डेस्कटॉप पर आइकन है तो ऐसे खोलना है, अगर स्टीम एपिक रॉकस्टार पर है तो उसमें जाकर मैनेज करके ब्राउज लोकल फाइल्स या लोकल फाइल लोकेशन या ओपन फाइल लोकेशन जो भी नजर आए, बस तुम लोगों ने मेन गेम डायरेक्टरी खोल लेनी है। यहां पर मैं ओपन फाइल लोकेशन करता हूं और यहां पर देख सकते हो 3028 वर्जन की मेरे पास gta 5 की मेन गेम डायरेक्टरी खुल चुकी है।
इसको मैं एक तरफ कर लेता हूं और ये मेरी मॉड्स एक तरफ आ गई। अब यहां पर सिंपली दोस्तों ये MENYOO एसपी वाली जो मेरे पास फाइल है इस पर मैं डबल क्लिक करूंगा, इसके अंदर चला जाऊंगा। यहां पर मेरे पास तीन चार फाइल्स होंगी, मैंने सेलेक्ट करना है MENYOO स्टफ और MENYOO डॉट ए एस आई, ये दोनों फाइल्स को मैंने सेलेक्ट कर लेना है और इनको क्लिक करके ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है, यानी क्लिक करके क्लिक करके रख के ही उठाकर लेकर जाना है gta 5 की मेन गेम डायरेक्टरी जो अभी हमने 3028 की खोली है, और इसके एम्प्टी स्पेस पर, खाली जगह पर, किसी फोल्डर में मत करना और ये gta 5 के आइकन्स पर मत करना। यहां पर खाली जगह जो नजर आ रही है इधर एम्प्टी स्पेस पर, या फिर यहां पर जो खाली जगह हो, जो भी खाली जगह नजर आए उधर इसको क्लिक को छोड़ देना है, यानी ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। और तुम्हारा यहां पर मेरा रिप्लेस दिखा रहा है क्योंकि मेरा पहले से डला हुआ है, तुम्हारा डायरेक्ट कॉपी पेस्ट हो जाएगा। अगर कोई इशू आता है, रिप्लेस करना चाह रहे हो MENYOO TRAINER को, तो डायरेक्ट इसको रिप्लेस कर देना। मैं यहां पर रिप्लेस दी फाइल्स कर देता हूं, ये मैंने इसको रिप्लेस कर दिया। मेरा यहां पर देख सकते हो MENYOO स्टफ का फोल्डर भी आ चुका है और MENYOO डॉट ए एस आई भी आ चुका है, यानी ये दोनों फाइल्स MENYOO की डल चुकी हैं। अब मैंने क्या करना है, यहां से MENYOO एसपी वाले फोल्डर से फाइल से मैंने वापस चले जाना है। मैंने अब खोलना है यहां पर script hook v 1.0.3095 वाली फाइल, इस पर मैं डबल क्लिक करूंगा और यहां पर मैं जाऊंगा बिन के फोल्डर में, यहां पर मैं डिनपुट 8 और script hook v इन दोनों फाइल्स को सेलेक्ट करूंगा, नेटिव ट्रेनर को रहने दूंगा। इन दोनों फाइल्स को सेलेक्ट करके क्लिक करके ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा gta 5 की मेन गेम डायरेक्टरी की एम्प्टी स्पेस पर, खाली जगह पर। यहां पर मैंने इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया और यहां पर मेरे पास ये फिर से रिप्लेस का साइन दिखा रहा है। हो सकता है तुम्हारा रिप्लेस का साइन ना दिखाए क्योंकि तुम्हारा नहीं होगा अगर script hook v तो रिप्लेस का साइन नहीं दिखाएगा, अगर पहले से है तो रिप्लेस का साइन दिखाएगा। मैं इसको रिप्लेस कर दूंगा, तुम लोग भी इसको रिप्लेस कर देना, कोई इशू नहीं आता। ये मैंने इसको रिप्लेस कर दिया, मेरा लेटेस्ट वाला script hook v यहां पर आ जाएगा। यहां से दोस्तों अब मैं वापस चला जाता हूं। अब मैंने खोलना है script hook v dot net की फाइल, इस पर मैं डबल क्लिक करूंगा। यहां पर ये जितनी भी फाइल्स हैं इन सारी फाइल्स को मैं सेलेक्ट कर लूंगा। लाइसेंस और रीड में सिर्फ रहने देना, इन दोनों की जरूरत नहीं है। यहां से मैं इन सारी फाइल्स को सेलेक्ट करके क्लिक करके ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा एम्प्टी स्पेस पर, खाली जगह पर gta 5 की मेन गेम डायरेक्टरी में, और यहां पर मैंने इसको छोड़ दिया। ये भी मेरा रिप्लेस का साइन इस वजह से दिखा रहा है क्योंकि पहले से ही मौजूद है। तुम्हारा हो सकता है रिप्लेस का साइन ना दिखाए, डायरेक्ट कॉपी पेस्ट हो जाए। अगर रिप्लेस का साइन दिखाता है तो तुम लोगों ने सिंपली इसको रिप्लेस कर देना है। यहां पर मैंने इसको रिप्लेस कर दिया और यहां पर देख सकते हो मेरा script hook v dot net भी आ चुका है, script hook v भी आ चुका है, ये दोनों फाइल्स मेरी आ चुकी हैं। यहां पर दोस्तों अब मैं script hook v dot net वाली फाइल से भी वापस चला जाऊंगा। अब हमने रिलीज यानी नेटिव यूआई डालना है। उसके लिए दोस्तों हम लोगों ने क्या करना है, हमारी ये जो gta 5 की मेन गेम डायरेक्टरी है 3028, इसमें हम लोगों ने स्क्रिप्ट्स का फोल्डर बनाना है। अगर हमारा पहले से स्क्रिप्ट का फोल्डर बना हुआ है तो, तो बहुत बेहतरीन, अगर नहीं बना हुआ तो यहां पर न्यू फोल्डर पर क्लिक करना, एक नया फोल्डर बना लेना और उसका नाम रख देना S C R I P T S. जैसे ये बना हुआ है ऐसा ही तुम लोगों ने एक फोल्डर बना लेना है स्क्रिप्ट्स के नाम से, S C R I P T S, S end में लगाना ताकि बिल्कुल सही तरह से चले। ये मेरा ऑलरेडी एक फोल्डर बना हुआ है, ये रहा मेरा स्क्रिप्ट्स का फोल्डर। तो बेसिकली स्क्रिप्ट्स का फोल्डर बनाकर या पहले से अगर स्क्रिप्ट्स का फोल्डर है तो तुम लोगों ने स्क्रिप्ट्स के फोल्डर के अंदर जाना है और फिर तुम लोगों ने यहाँ पर रिलीज वाली जो फाइल है जो अभी हम लोगों ने डाउनलोड की है नेटिव यूआई की, इस पर तुम लोगों ने डबल क्लिक करना है, ये नेटिव यूआई वाली फाइल खुल जाएगी। इसमें तुम्हारे पास हो सकता है ये दो फाइल्स ना हो, सिंगल फाइल दिखाए। अगर तुम्हारे पास ये सिंगल फाइल है तो भी सही है, अगर डबल फाइल्स हैं तो भी सही है, कोई मसला नहीं आता। मैंने क्या करना है, मैंने इन दोनों फाइल्स को यहां पर या सिंगल फाइल को जो भी है उन दोनों को या एक को सेलेक्ट करना है और क्लिक करके ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में, जो नया बनाया हो या पहले से हो। यहां पर मैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूं। मेरा ये दिखा रहा है कि पहले से फाइल्स मौजूद हैं, लेकिन फिर भी मैं इसको रिप्लेस कर दूंगा। तुम्हारा हो सकता है रिप्लेस का दिखाए तो रिप्लेस कर देना, अगर नहीं दिखा रहा डायरेक्ट कॉपी पेस्ट हो गया तो यहां पर तुम लोगों को नेटिव यूआई की दो फाइल्स या सिंगल फाइल दोनों की दोनों नजर आ जाएंगी। अब यहां से दोस्तों हम लोगों ने वापस चले जाना है और gta 5 की मेन गेम डायरेक्टरी में दोबारा से आ जाना है। ये नेटिव यूआई की या सिंगल फाइल या दोनों फाइल्स को सेलेक्ट करना है दोबारा से और इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है gta 5 की मेन गेम डायरेक्टरी में भी, दोनों में कर देना है, यानी स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में भी कर देना है और gta 5 की मेन गेम डायरेक्टरी में भी कर देना है। यहां पर भी मैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूं। मेरा ये रिप्लेस का साइन इसी वजह से दिखा रहा है क्योंकि पहले से हुआ हुआ है। मैं इसको दोबारा से रिप्लेस कर देता हूं। तुम्हारा मोस्ट प्रोबेबली डायरेक्टली ये कॉपी पेस्ट हो जाएगा, या फिर रिप्लेस का भी साइन दिखाता है तो रिप्लेस कर देना। मेरा यहां पर नेटिव यूआई भी आ चुका है, ये देख सकते हो एंड में दोनों नजर आ गई मेरी फाइल्स। अगर दो होंगी तो दोनों नजर आ जाएंगी, अगर एक होगी तो एक को ही ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे तो एक ही नजर आएगी। अब यहां पर दोस्तों आखिरी चीज ये है कि अगर तुम लोगों ने मॉड्स का फोल्डर बनाया हुआ है तो ये नेटिव यूआई मॉड्स के फोल्डर में भी ड्रैग एंड ड्रॉप करना होगा। यहां पर मॉड्स के फोल्डर में जाएंगे और यहां पर इसको सेलेक्ट करके ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे, यहां पर इसको रिप्लेस कर देंगे और हमारा नेटिव यूआई यहां पर मॉड्स के फोल्डर में भी आ जाएगा। अगर तुम लोगों ने मॉड्स का फोल्डर नहीं बनाया हुआ, पहली बार मॉडिंग कर रहे हो और सिर्फ MENYOO TRAINER ही तुम लोगों को चाहिए तो तो मॉड्स के फोल्डर की जरूरत नहीं है। अगर तुम लोगों को आगे मॉडिंग करनी है तो मॉड्स का फोल्डर भी बनाना पड़ेगा। मेरे चैनल पर जाना और वीडियोस में सर्च करना how to create mods folder और तुम्हारे सामने वीडियो आ जाएगी, वो वीडियो देख लेना और मॉड्स का फोल्डर बहुत ईजिली बना पाओगे। फिर आगे फर्दर तुम लोग फॉर एग्जांपल गाड़ियां डालना चाहते हो, पेट्स डालना चाहते हो, यानी आ, कोई भी करेक्टर वगैरह डालना चाहते हो या मैप्स वगैरह डालना चाहते हो, मेंशंस वगैरह, हाउसेज वगैरह डालना चाहते हो, शोरूम्स डालना चाहते हो, वो सारे के सारे मॉड्स के फोल्डर में ही डालेंगे यहां पर। तो बेसिकली तुम लोगों ने वो वीडियो देख लेनी है अगर तुम फर्दर मॉडिंग वगैरह करना चाहते हो। अगर MENYOO TRAINER सिर्फ डालना चाहते हो तो यहां पर तुम्हारा काम कंप्लीट हो चुका है और तुम्हारा MENYOO TRAINER बहुत ईजिली तुम्हारे gta 5 में चल जाएगा। अगर अभी भी दोस्तों कोई भी इशू आता है, कोई भी मसला आता है तो सिंपली तुम लोग नीचे कमेंट कर देना और मैं हर कमेंट का जवाब देता हूं। तो तुम्हारे कमेंट का भी जवाब देकर मैं पूरी कोशिश करूंगा कि तुम्हारा प्रॉब्लम सॉल्व कर दूं, तुम्हारा मसला हल हो जाए। मेरे चैनल को, ये The Noob को सब्सक्राइब करने का दोस्तों फायदा ही ये है कि एक तो हर कमेंट का जवाब मिल जाता है, तो तुम लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व होना ही होना है। और इसके अलावा ऐसी वीडियोस मेरे चैनल पर भरी पड़ी हैं, जाकर मेरा चैनल सर्च करोगे, जो चीज तुम लोगों को चाहिए होगी वो चीज तुम्हें gta 5 की मॉडिंग से रिलेटेड मिल जाएगी बहुत ईजिली। तो मेरे चैनल को एक तो सब्सक्राइब कर लेना और बेसिकली कोई भी इशू आता है तो कमेंट कर देना और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि तुम लोगों के प्रॉब्लम को सॉल्व कर दूं। अब दोस्तों यहां पर मैं अपना ये gta 5 3028 version पर डबल क्लिक करके इसको खोलता हूं और तुम लोगों को MENYOO TRAINER लोड करके दिखाता हूं। जब तक मेरा gta 5 खुलता है, पूरा लोड होता है, तुम लोगों ने क्या करना है, तुम लोगों ने वीडियो को लाइक जरूर कर देना है यार, क्योंकि बहुत ज्यादा मेहनत होती है वीडियो बनाने में। कोशिश करके दोस्तों 500 लाइक सिर्फ कर दो। MENYOO TRAINER बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट तरीन चीज है, सारी मॉडिंग स्टार्ट ही MENYOO TRAINER से होती है। तो तुम लोगों ने 500 लाइक्स लाजमी कर देने और इस वीडियो को आगे शेयर करो ताकि तुम लोग जैसे MENYOO TRAINER डाल पाए हो वैसे ही सारे के सारे तुम्हारे दोस्त वगैरह और जानने वाले जिन जिन को ज़रूरत है MENYOO TRAINER की और इश्यूज आते हैं वो बहुत इजीली डाल पाएँ। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो मेरा gta 5 खुल चुका है और बेसिकली मैंने यहाँ पर क्या करना है, अगर मैं कंप्यूटर पर हूँ तो मैं दो बार F8 दबाऊंगा। यहाँ पर मैं एक बार F8 दबाता हूँ, ये MENYOO TRAINER का मेरे पास नोटिफिकेशन आ गया कि menyoo PC version 1.8.1 by मैफिन्स मेरा पास डला हुआ है। और यहाँ पर मैं दोबारा दूसरी बार F8 दबाता हूं तो देख सकते हो मेरा MENYOO TRAINER बहुत इजीली खुल चुका है। इसमें अब तुम लोग बहुत कुछ कर सकते हो, जैसे प्लेयर ऑप्शंस में जाकर और बेसिक स्टैट्स में जाकर, माइकल पर जाकर इसका कैश वगैरह सेट कर सकते हो। इसके अलावा गाड़ियां स्पॉन कर सकते हो और दूसरे करेक्टर्स स्पॉन कर सकते हो और टेलीपोर्टेशन वगैरह कर सकते हो, व्हीकल्स में बहुत सारे पावर्स वगैरह लगा सकते हो, करेक्टर को इनविंसिबल बना सकते हो, यानी कभी भी मरेगा ही नहीं, सुपरमैन बन जाएगा। बहुत कुछ कर सकते हो तुम लोग MENYOO TRAINER में। लेकिन दोस्तों अगर तुम लोग कंप्यूटर पर नहीं हो, लैपटॉप पर हो, तो दो बार F8 के साथ साथ तुम लोगों ने Fn भी दबाना होगा। यानी दोस्तों Fn दबाया, साथ में F8 दबाया, दो बार ऐसे दबाना, Fn F8 Fn F8, और तुम्हारा MENYOO TRAINER यहां पर खुल जाएगा। अगर तुम लोग लैपटॉप पर हो। कंप्यूटर पर हो तो, तो वैसे ही दो बार F8 दबाने से खुल जाएगा। कंप्यूटर पर दो बार F8 और लैपटॉप पर दो बार Fn plus F8, Fn और F8 एक साथ दबाने से। तो दोस्तों ये सिंपल से स्टेप्स फॉलो करके अगर सही तरह से फॉलो करोगे तो तुम्हारा MENYOO TRAINER बहुत इजीली चल जाएगा। अगर 1.8.1 वर्जन नहीं चलता तो 1.8.0 ट्राई कर लेना, 1.7.7 ट्राई कर लेना, ऐसे सारे MENYOO TRAINER के वर्जन ट्राई कर लेना और कोई ना कोई MENYOO TRAINER का वर्जन तुम्हारे gta 5 में लाजमी चल जाएगा। और हाँ, रेकमेंड करता हूँ कि 3028 वर्जन पर अपग्रेड कर लो। मेरे इंस्टाग्राम पर जाकर मेरे डिस्क्रिप्शन में सेकंड लिंक को क्लिक करके मेरी वेबसाइट पर वीडियो देखकर 3028 लेटेस्ट वर्जन में अपग्रेड कर लेना। अब दोस्तों MENYOO TRAINER यूज करने के लिए मैंने एग्जैक्ट डिटेल, कंप्लीट डिटेल्स में वीडियो बनाई हुई है। ये वाली वीडियो है, इस वीडियो को लाजमी देख लेना। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और उसको मैं एंड स्क्रीन पर भी लगा दूंगा, तो तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा ईजी हो जाएगा। एंड स्क्रीन पर इस वीडियो को क्लिक करना, MENYOO TRAINER की कंप्लीट डिटेल वाली वीडियो देख लेना, फिर तुम लोग भी MENYOO TRAINER बहुत ईजिली बहुत अच्छे से यूज कर पाओगे और मॉडिंग के एक्सपर्ट बन जाओगे।